नमस्कार, आप देख रहे हैं The India Top, मैं हूं आदेश पुरी। 2005 के बाद से अभी तक बिहार में काफ़ी बड़ी संख्या में शिक्षकों की नियुक्ति की गई। आपको बता दें कि नियोजन प्रक्रिया को अपनाया गया और जितने भी जनप्रतिनिधि हैं, मुखिया और उनसे संबंधित, उन सभी को यह दायित्व तो सौंपा गया कि वो शिक्षकों की बहाली करें। आपको बताएं कि नियोजन प्रक्रिया में काफ़ी जम के भ्रष्टाचार हुआ और भाई भतीजावाद हुआ और पैसे के लेन देन के द्वारा वैसे लोगों को शिक्षक नियुक्त कर दिया गया जो इसकी पात्रता नहीं रखते थे। आपको बताएं कि 2013 में ये मामला पटना हाई कोर्ट में गया और 2015 में पटना हाई कोर्ट के द्वारा विजिलेंस विभाग को ये पता लगाने की जिम्मेवारी दी गई कि बिहार में कितने फर्जी शिक्षक हैं। और आपको बताएं कि सात साल होने जा रहा है और अभी तक जो है निगरानी शिक्षकों की जांच नहीं कर पाई है, कर भी कैसे पाएगी। आपको बताएं कि नियोजन केंद्रों पर शिक्षकों के मेधा सूची, उनके डॉक्यूमेंट्स रखे गए थे और निगरानी जो है लगातार मांग करती रही नियोजन केंद्रों से कि आप शिक्षकों के फोल्डर, उनसे संबंधित कागजात हमें जमा कराएं। लेकिन आपको बताएं कि हर एक समय अलग-अलग समय पर ये बताया गया कि इतने हज़ार, इतने लाख फोल्डर जो हैं नहीं मिले हैं। कहीं से कहा जाता है कि खो गया, कहीं से गुम हो गया, कहीं चूहे कुतर गए, तरह-तरह के बहाने बनाए गए और कहा गया कि जितने भी जनप्रतिनिधि मुखिया थे, नियोजन केंद्र नाम का कोई जगह नहीं था, बल्कि उनके घर पे ही, उनके कार्यालय में ही ये कागजात रखे जाते थे और वो चुनाव हार गए और उसके बाद उन्होंने इन कागजातों को नष्ट कर दिया, या फिर जब वो भ्रष्टाचार किए थे, भाई भतीजावाद किए थे, तो वो वैसे कागजात नहीं दिए। इसके बाद शिक्षा मंत्रालय के द्वारा जितने भी नियोजन इकाई हैं, फिर से डीईओ, इन सभी को आ, फरमान जारी किया गया, एक वेबसाइट बनाया गया जिसमें कहा गया कि जितने भी शिक्षक हैं अपने मूल कागजात को वहां पर जमा करेंगे। बावजूद इसके आप हमको आप, हम आपको बता दें कि नवासी हज़ार अभी भी फोल्डर नहीं मिले हैं, यानी कि नवासी हज़ार शिक्षकों के फोल्डर अभी भी निगरानी को नहीं मिल पाए हैं, जबकि कितना शिक्षा विभाग इसके लिए जद्दोजहद कर चुका है। यानी कि इससे ये साबित हो रहा है कि जो भी शिक्षक हैं, जो फर्जी हैं, वो सरकार के फरमान से नहीं डरने वाले हैं और उनकी एक भी बातों को मानने के लिए तैयार नहीं है। पूरा मामला बताते हैं आपको हम कि राज्य में नियोजित शिक्षकों की बहाली में हुए फर्जीवाड़े की जांच निगरानी ब्यूरो कर रही है, परंतु इस जांच में नियोजन इकाइयां और जिला या प्रखंड शिक्षा कार्यालय उचित सहयोग नहीं कर रहे हैं। अब तक नवासी हज़ार छः सौ संतानवे शिक्षकों के फोल्डर निगरानी को संबंधित नियोजन इकाइयों ने नहीं दिए हैं। इसे लेकर निगरानी ने कई बार संबंधित जिलों में और प्रखंड स्तरीय शिक्षा पदाधिकारी कार्यालयों को पत्र लिखा है, लेकिन अब तक शिक्षकों के फोल्डर नहीं मिले हैं। इससे जांच की प्रक्रिया बेहद धीमी पड़ गई है। इनमें सबसे ज़्यादा अट्ठासी हज़ार छः सौ इक्कीस फोल्डर नहीं मिलने की प्राथमिक स्तर के शिक्षकों की है। इसके अलावा माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्तर के शिक्षकों एवं लाइब्रेरियन के 518 फोल्डर भी अभी तक नहीं मिले हैं। जांच की प्रक्रिया धीमी होने का एक प्रमुख वजह यह भी है कि कई सर्टिफिकेट राज्य के बाहर के हैं। आपको बता दें कि अब तक निगरानी विभाग को प्रारंभिक माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्तर के तीन लाख बावन हज़ार नौ सौ नौ शिक्षकों की सूची जांच के लिए शिक्षा विभाग से मुहैया कराई गई है। इनमें सबसे ज़्यादा तीन लाख ग्यारह हज़ार एक सौ तैंतालीस शिक्षक प्रारंभिक स्तर के हैं। इसके अलावा ग्यारह हज़ार सात सौ सतासी उच्च माध्यमिक के और सत्ताईस हज़ार आठ सौ संतानवे माध्यमिक और दो हज़ार बेरासी लाइब्रेरियन की जांच शामिल है। इन सभी शिक्षकों और लाइब्रेरियन के मिलाकर दो लाख तिरसठ हज़ार दो सौ बारह फोल्डर निगरानी के पास भेजे गए हैं। निगरानी ब्यूरो बिना मेधा सूची वाले फोल्डर नहीं ले रहा है। आपको बता दें कि अब तक निगरानी ने सिर्फ प्रारंभिक स्तर पर तीन लाख बत्तीस हज़ार चार सौ तैंतीस सर्टिफिकेटों की जांच की है, जिनमें से तेरह सौ छः सर्टिफिकेट फर्जी पाए गए हैं। दो लाख छत्तीस हज़ार तीन सौ एक सर्टिफिकेट की अभी जांच बाकी है। अब तक तीनों स्तर के शिक्षकों को मिलाकर छः सौ अड़तालीस एफ I R हो चुकी है, जिनमें 1818 शिक्षक फर्जी पाए गए हैं। माध्यमिक स्तर पर तैंतालीस एफ I R दर्ज की गई है, जिनमें 60 फर्जी शिक्षक मिले हैं। उच्च माध्यमिक स्तर पर तिरपन एफ I R में 131 फर्जी शिक्षक को आरोपित बनाया जा चुका है। आपको बता दें कि साढ़े तीन लाख शिक्षकों के मूल वेतन में पंद्रह फीसदी जोड़कर वेतन निर्धारण के लिए जरूरी डाटा उपलब्ध न करा पाने वाले पंद्रह जिला शिक्षा पदाधिकारियों और इतने ही जिला कार्यक्रम पदाधिकारी को कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है। सभी से 24 घंटे के अंदर स्पष्टीकरण देने के लिए कहा गया है। साथ में हिदायत भी दी गई है कि डाटा भी इसी समयावधि में उपलब्ध कराया जाए। यह कारण बताओ नोटिस माध्यमिक शिक्षा निदेशक मनोज कुमार ने जारी किया है। तो आपको बता दें कि सरकार जो है वो फर्जी शिक्षकों को पकड़ने में लगी हुई है, लेकिन नियोजन केंद्र के द्वारा डाटा ही उपलब्ध नहीं कराए गए हैं और लगभग नब्बे हज़ार के आसपास डाटा उपलब्ध नहीं है। और इसके साथ ही साथ लेट का ये भी कारण है कि दूसरे दूसरे राज्यों से डिग्रियां ली गई हैं, जिनमें जांच में समय लगता है।
आपको बताएं कि हमने काफ़ी इंटरव्यू किया शिक्षक संघ के अध्यक्षों के साथ, मेंबरों के साथ। उनका साफ कहना है कि निगरानी इसे कभी पता भी नहीं लगा पाएगी, क्योंकि शिक्षा विभाग में व्यापक भ्रष्टाचार फैला हुआ है। अभी आपको बताएं कि कुछ दिन पहले ही जब नियोजन चल रहा था सातवें चरण का, तो उसमें ही कितने नियोजन केंद्रों को भंग किया गया, एफआईआर दर्ज किया गया, जहां से पता चल रहा था कि वहां पर जो है गलत कार्य किए जा रहे हैं, गलत अभ्यर्थियों को शामिल किया जा रहा है और गलत मेधा सूची प्रकाशित किया जा रहा है। तो आपको बताएं कि सरकार भी जानती है कि नियोजन प्रक्रिया जो है वो काफ़ी झमेले वाली है, लंबी चलती है, व्यापक भ्रष्टाचार होता है, बावजूद इसके चालू रखा गया है। शिक्षकों का मांग है कि सेंट्रलाइज व्यवस्था किया जाए और इन सब झमेलों से छात्रों को निकाला जाए, क्योंकि इससे जो है बहाली में देरी होती है, शिक्षकों की जो है काफ़ी परेशानी होती है, पैसे खर्च होते हैं और दो दो तीन तीन साल से जो नियोजन प्रक्रिया है वो चल रही है, लेकिन अभी तक उनका अंत नहीं हो पाया है। तो निगरानी के बारे में ये भी कहा जाता है कि कभी भी ये पूरी तरीके से निष्पक्ष जांच नहीं कर पाएगी। लेकिन अब आपको बता दें कि सरकार ने अब कमर कस लिया है कि अब जो है नियोजन स्तर पर ही इतना बारीक रखा जाएगा उसको और सर्टिफिकेट की जांच किया जाएगा कि कोई भी फर्जी शामिल नहीं हो पाए। और यही कारण है कि बिहार में शिक्षकों की बहाली जो है वो लंबे समय से लंबित पड़ी हुई है। सरकार का साफ कहना है कि हम सबका काउंसलिंग कराएंगे, जांच करेंगे, तभी नियुक्ति पत्र देंगे। तो अब देखने वाली बात है कि ये निगरानी की जांच जो है कब तक चलती है और क्या निगरानी विभाग को सभी फोल्डर शिक्षकों से संबंधित मिल पाते हैं या नहीं मिल पाते हैं, क्योंकि इससे पहले भी जून जुलाई के समय में जब वे वेबसाइट दिया गया था, इस पर अपलोड कराना था, उस समय भी काफ़ी कड़ाई की गई थी कि आपको किसी भी हालत में सभी शिक्षकों को जमा करना है, नहीं तो आप पर एफ I R किया जाएगा। बावजूद इसके नब्बे हज़ार फोल्डर नहीं मिल पाए हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The India Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।